कर्मचारियों व pension धारकों के लिए एक बार फिर से बड़ी खबर लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप भी एक कर्मचारी हैं या फिर pension लाभार्थी हैं तो आपको बता दें कि सरकार पेंशनरों व कर्मचारियों को होली का तोहफा देने जा रही है। सभी कर्मचारी व pension धारक अपनी pension व सैलरी को लेकर इंतजार कर रहे हैं, लेकिन अब वह इंतजार समाप्त हो चुका है। सरकार pension व सैलरी में बढ़ोतरी करने जा रही है। अब कितनी pension में बढ़ोतरी होगी और कितनी सैलरी में बढ़ोतरी होगी, वह हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। अगर आप भी एक कर्मचारी हैं या फिर आप pension लाभार्थी हैं तो इस वीडियो को आप जरूर वॉच करेगा। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। केंद्र सरकार की तरफ से कर्मचारियों व pension धारकों को सभी को जबरदस्त तोहफा देने जा रही है। pension व सैलरी को लेकर जो इंतजार किया जा रहा है कि कब बढ़ोतरी की जाएगी, वह इंतजार समाप्त हो चुका है। मिली जानकारी के अनुसार केंद्र सरकार की तरफ से कर्मचारियों व pension धारकों को होली का जबरदस्त तोहफा मिल सकता है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक बताया गया है कि होली पर pension व सैलरी में जबरदस्त बढ़ोतरी सरकार कर सकती है। वहीं आपको बता दें देखिए दोस्तों, दरअसल दिसंबर 2022 में श्रम मंत्रालय के all India consumer price index for industrial workers यानी ए आई सी पी आई आंकड़े आ गए हैं। दिसंबर में ए आई सी पी आई आंकड़ा 132.3 रहा है। वहीं इससे पहले जुलाई से नवंबर तक ए आई सी पी आई आंकड़ों में लगातार बढ़ोतरी हुई थी। वहीं अक्टूबर और नवंबर में ए आई सी पी आई आंकड़े समान रहे थे, यानी कि ए आई सी पी आई आंकड़े आ चुके हैं, जिससे पता चलता है कि सैलरी या फिर pension में, महंगाई भत्ते में कितनी बढ़ोतरी सरकार कर सकती है।
आपको बताना चाहेंगे कि बीते दिनों ऑल india रेलवेमैन फेडरेशन के महासचिव शिव गोपाल मिश्रा ने न्यूज एजेंसी पीटीआई से कहा था कि इस बार डीए में इजाफा 4.23 प्रतिशत बैठता है। यानी कि जो महासचिव शिव गोपाल मिश्रा जी हैं, उन्होंने न्यूज एजेंसी से कहा था कि जो अब की बार महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी बैठती है, इनकी बढ़ोतरी का जो आंकड़ा बैठता है वह 4.23 प्रतिशत का आंकड़ा है, लेकिन सरकार महंगाई भत्ते में दशमलव नहीं लगाती है, तो इसलिए महंगाई भत्ते में 4 प्रतिशत बढ़ोतरी सरकार कर सकती है। आपको बता दें कि डीए बढ़ोतरी को लेकर वित्तीय मंत्रालय का व्यय विभाग एक प्रस्ताव बनाएगा। इसको स्वीकृति के लिए केंद्रीय कैबिनेट के समक्ष रखा जाएगा। अगर होली में डीए बढ़ोतरी होती है तो यह जनवरी 2023 से ही लागू हो जाएगी। आपको बढ़कर जो लाभ मिलेगा वह जनवरी 2023 से ही मिल पाएगा। सैलरी और pension में भी ज़बरदस्त बढ़ोतरी सरकार कर सकती है। तो दोस्तों, ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। यदि आपका कोई भी सवाल है तो आप सवाल कर सकते हैं। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को भी आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।